नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 20 जनवरी शनिवार शाम सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। जयपुर के बनी पार्क स्थित सेशन कोर्ट परिसर में दी बार एसोसिएशन के शपथ ग्रहण समारोह में मुख्यमंत्री bhajanlalsharma ने अधिवक्ताओं के कार्यों की जमकर तारीफ करते हुए ये विश्वास दिलाया कि राजस्थान में अब डबल इंजन की सरकार है। ऐसे में वकीलों की समस्याओं का चरणबद्ध तरीके से समाधान किया जाएगा। सीएम भजनलाल ने वकीलों को सलाह देते हुए कहा कि लोगों को न्याय दिलाने में जो देरी होती है वो नहीं होनी चाहिए। न्याय के मंदिर में सभी पक्षकारों को न्याय मिलना चाहिए। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि सीएम bhajanlalsharma रहे और अध्यक्षता acting chief justice M M Srivastava ने की। जोधपुर हाईकोर्ट के हेरिटेज भवन में स्थित सीबीआई कोर्ट में आज 10 लाख रुपए की घूस लेने वाले सीजीएसटी के निरीक्षक और दो निजी व्यक्तियों को कोर्ट में पेश किया गया। दोनों जयपुर में एक लंबित मामले को निपटाने के एवज में निरीक्षक ने घूस मांगी थी। शिकायत के बाद सीबीआई ने दोनों को ट्रैप कर शुक्रवार को गिरफ्तार किया था। सीजीएसटी निरीक्षक अंकित असवाल वर्तमान में कस्टम डिपार्टमेंट जयपुर में प्रिवेंटिव ऑफिसर हैं। मीडिएटर जयपुर के सिंह पोल में ज्वेलरी शोरूम रूप लक्ष्मी में मालिक अशोक कुमार गुप्ता और ज्वेलरी शोरूम में ही काम करने वाले प्रदीप खंडेलवाल उर्फ सोनू हैं। तीनों को सीबीआई टीम ने सुबह 11 बजे सीबीआई कोर्ट में पेश किया। लोकसभा चुनाव से पहले राजस्थान की भजनलाल सरकार अपने 100 दिन के अचीवमेंट को जनता के सामने रखने का प्रयास कर रही है। इसके लिए सरकार ने हर विभाग को ऐसी योजनाएं बनाने के निर्देश दिए हैं जिनको 100 दिन में लागू करके पूरा किया जा सके। राजस्थान हाउसिंग बोर्ड ने इस 100 दिन की कार्य योजना में 9 से ज़्यादा शहरों में नई आवासीय योजनाओं को लॉन्च करने का निर्णय किया है। इन योजनाओं में 2900 से ज़्यादा मकान बनाकर लोगों को आवंटित करने की योजना है। इंडिया गठबंधन में सीट शेयरिंग को लेकर चल रही कसरत के बीच congress नेता sachin pilot का बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि अलायंस मजबूत हो, लेकिन इसके लिए सभी सहयोगी पार्टियों को कुछ न कुछ गिव एंड टेक करना पड़ेगा। इंडिया गठबंधन को लेकर पायलट ने बताया, जो भी निर्णय लेना है वो दिल्ली में लिया जाएगा। राजस्थान में परंपरागत रूप से दो पार्टियों congress और bjp के बीच मुकाबला होता है, इसलिए हमारी तैयारी प्रत्येक सीट पर है। हालांकि अंतिम निर्णय दिल्ली में लिया जाएगा। विशिष्ट न्यायाधीश सीबीआई केसी संजय कुमार त्रिपाठी ने इनकम टैक्स और रेलवे के ऑफिसर पति पत्नी को बड़ी राहत देते हुए क्लोजर रिपोर्ट स्वीकार कर मामले को बंद करने का आदेश दिया है। कोर्ट ने आयकर विभाग के कमिश्नर अलका राजवंशी और रेल विकास निगम लिमिटेड के ग्रुप जनरल मैनेजर अमित जैन के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने के 3 वर्ष पुराने बहुचर्चित मामले में सरकारी वकील की ओर से कोई आपत्ति नहीं आने और परिवादी नहीं होने के आधार पर सीबीआई की एफआर को स्वीकार कर केस खत्म कर दिया। अंतर्राष्ट्रीय डेजर्ट फेस्टिवल राजस्थान का एक बड़ा महोत्सव है। इस बार जैसलमेर का अंतर्राष्ट्रीय डेजर्ट फेस्टिवल 22 फरवरी से 24 फरवरी के बीच आयोजित किया जाएगा। इस बार अंतर्राष्ट्रीय डेजर्ट फेस्टिवल की theme back to the desert रखी गई है। इस बार फेस्टिवल के अधिकतर कार्यक्रम समगांव के पास स्थित लखमना ड्यून्स पर होंगे।
जयपुर नगर निगम ग्रेटर में काम करने वाले स्थायी सफाई कर्मचारियों के होनहार बच्चों को छात्रवृत्ति दी जाएगी। इसके लिए निगम प्रशासन ने कर्मचारियों से आवेदन मांगे हैं, जो 20 फरवरी तक भर कर जमा करवाने होंगे। निगम प्रशासन ने छात्रवृत्ति के लिए 20 लाख रुपए का बजट रखा है। हालांकि कितने बच्चों को और कितनी कितनी राशि छात्रवृत्ति के तौर पर दी जाएगी, ये तो आवेदन की संख्या आने के बाद निर्धारित किया जाएगा। राजस्थान के मुख्यमंत्री bhajanlalsharma ने मुख्यमंत्री कार्यालय में श्री मैक्रॉन की प्रस्तावित यात्रा के मद्देनजर तैयारियों के लिए शुक्रवार को यहां उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक ली। श्री शर्मा ने कहा कि फ्रांस के राष्ट्रपति के स्वागत की सभी तैयारियां समयबद्ध रूप से पूरी कर ली जाएं। उन्होंने अधिकारियों को मैक्रों के आवास, सुरक्षा, परिवहन, खानपान, पर्यटन सहित सभी जरूरतों का विशेष ध्यान रखने के दिशा निर्देश दिए। 22 जनवरी को अयोध्या में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होनी है, जिसको लेकर भरतपुर में तैयारियां शुरू हो गई है। शनिवार दोपहर 2 बजे से bjp कार्यालय में अखंड रामायण का पाठ शुरू किया गया है, जो 22 जनवरी तक चलेगा। इसके अलावा शहर के बाजारों को सजाया जा रहा है। व्यापार संगठनों की तरफ से शहर के मुख्य चौराहों को सजाया जाएगा। जगह जगह भंडारे किए जाएंगे। जिले के 150 मंदिरों में प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम लाइव दिखाया जाएगा। आर्ट ऑफ लिविंग के प्रणेता श्री श्री रविशंकर 23 जनवरी को जोधपुर आएंगे। यहाँ शिकारगढ़ के डारा गार्डन में होने वाले कार्यक्रम में शहरवासियों को खुशहाल जीवन जीने के तरीके बताएंगे। आज के समय में तनाव और भागदौड़ भरी जिंदगी में किस तरीके से खुद को स्वस्थ और खुश रखा जाए, इन विषयों पर प्रवचन देंगे। इसको लेकर आर्ट ऑफ लिविंग परिवार की ओर से तैयारी की गई है। कोटा मेडिकल कॉलेज से संबद्ध अस्पतालों में रेजिडेंट डॉक्टर्स ने स्टाइपेंड भुगतान को लेकर कार्य बहिष्कार कर रखा है। रेजिडेंट्स की शनिवार को मेडिकल कॉलेज के सीनियर से भी चर्चा हुई, लेकिन कोई हल नहीं निकला। कोटा में रेजिडेंट्स ने 2 घंटे का कार्य बहिष्कार कर रखा है। रेजिडेंट डॉक्टर्स एसोसिएशन के डॉक्टर जितेंद्र यादव ने बताया कि स्टाइपेंड का करीब 4 माह से भुगतान बकाया है। करीब 21 करोड़ का भुगतान नहीं हुआ है। भुगतान समय पर नहीं होता है। पहले भी 2 महीने का भुगतान नहीं हुआ था। इसके चलते करीब 550 रेजिडेंट्स कार्य बहिष्कार पर है। अयोध्या में 22 जनवरी को श्री रामलला की प्राण प्रतिष्ठा है। 1 फरवरी से अयोध्या के लिए स्पाइस जेट की फ्लाइट शुरू होगी। ये बुधवार, शुक्रवार और रविवार को संचालित होगी। फ्लाइट जयपुर से सुबह सवा सात बजे रवाना होगी और सवा नौ बजे अयोध्या पहुंचेगी। वापसी में अयोध्या से दोपहर 3:45 पर रवाना होगी और शाम 5:45 पर जयपुर पहुंचेगी। किराया न्यूनतम पैंतालीस सौ रुपये है। फ्लाइट मंगलवार, गुरुवार, शनिवार और रविवार को संचालित होगी। वहीं जयपुर से 27 जनवरी को अयोध्या के लिए ट्रेन चलेगी। उदयपुर, भगत की कोठी, जोधपुर, जयपुर, हिसार, पाली, बाड़मेर सहित 9 शहरों से ट्रेन चलाई जाएंगी। प्रत्येक ट्रेन में 22 कोच होंगे, जिसमें से 20 कोच स्लीपर के होंगे। रेलवे ने इन ट्रेनों को आस्था स्पेशल नाम दिया है। दूसरी ओर रोडवेज हर दिन शाम 6:20 पर एसी स्लीपर बस जयपुर से अयोध्या के लिए संचालित कर रहा है।
सिरोही में मालगाड़ी का इंजन पटरी से नीचे उतर गया। रेलवे के उच्च अधिकारियों को इसकी सूचना दी गई है। मालगाड़ी को पटरी पर लाने में कई घंटे लग सकते हैं। मालगाड़ी के पायलट की लापरवाही के कारण इंजन पटरी से नीचे गया। New Swaroopganj Konkan railway depot line पर हादसा हुआ है। हरियाणा, यूपी, दिल्ली की जमीनों की अलवर जिले में पावर ऑफ अटॉर्नी करने वाले सात सब रजिस्ट्रार में से चार को निलंबित कर दिया गया है। साथ ही अन्य पांच कर्मचारियों को निलंबित किया गया है। अभी दो उपपंजीयक व ग्यारह कर्मचारियों पर कार्रवाई होना बाकी है। बताया जा रहा है कि बचे लोग अपने बचाव के रास्ते तलाश रहे हैं। वित्त विभाग अभी पूरी तरह नहीं जग रहा है। कुछ कार्यवाही उनके स्तर से होनी है और कुछ दूसरे स्तर से। अभी इन सभी पर रिपोर्ट करवाई जानी है, लेकिन उसके लिए हाथ नहीं बढ़ाया गया है। उप महानिरीक्षक पंजीयन एवं मुद्रांक अलवर प्रथम मुकेश कैथवाल की जांच रिपोर्ट के आधार पर खुलासा हुआ था। बहरोड, खैरथल, हरसौली, कोटकासिम, पावटा और मांडन के उप पंजीयक कार्यालयों में इन प्रदेशों की जमीनों के रजिस्ट्रेशन किए गए। इनकी संख्या करीब एक हजार थी। पावर ऑफ अटॉर्नी केवल ब्लड रिलेशन में ही होती है, लेकिन उप पंजीयक कार्यालय में तैनात अधिकारी और कर्मचारियों ने आंख मूंद कर सब काम कर दिए। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से जमीन घोटाले में पूछताछ करने के लिए प्रवर्तन निदेशालय की टीम सीएम हाउस पहुंच गई है। दोपहर करीब एक बजे टीम मुख्यमंत्री आवास पर पहुंची है। बताया जा रहा है कि अलग कमरे में सीएम से लैंड स्कैम केस में सवाल जवाब कर रही है। प्रवर्तन निदेशालय के अधिकारी तीन गाड़ियों में पहुंचे थे, बाकी की छह गाड़ियां उनकी सुरक्षा में थी। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगी कुछ और बड़ी खबरों के साथ।